नमस्कार मैं हूँ वैभवनाच शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मित्रों आप कुछ दर्शकों ने मुझसे इमेल करके ये जानना चाहा है कि जन्म कुंडली से ये कैसे पता लगता है कि किसी व्यक्ति को नजर दोश लगा है तो आईए इसी के विशे में आपको कुछ बहुत साधारन बहुत सरल लेकिन बहुत ही प्रमानिक और बहुत सठीक जानकरी देता हूँ जोते शास्त्र के अनुसार जन्म कुंडली में जब चंद्रमा वो राहू के साथ पीड़ित हो जाए तब व्यक्ति को नजर बहुत लगती है बार बार लगती है जल्दी जल्दी लगती है मिर्च राई और नमक से पीड़ित व्यक्ति के नजर उतारी जा सकती है उसका तरीका ये होता है मैंने पहले भी बताया है मिर्च राई और नमक को पीड़ित व्यक्ति के सिर से उतार करके आग में जला देना चाहिए शनीवार रविवार और मंगलवार इन तीन में से किसी भी एक दिन ये प्रयोग आप कर सकते हैं मिर्च मंगल का राई शनी का और नमक जो है वो राहु का प्रतीक होता है इन तीनों को आग यानि मंगल का प्रतीक आग में डालने से नजर दोश जो है समाप्त हो जाता है यदि इन तीनों को जलाने पर बहुत तीकी सी गंध आए तो ये समझ लेना चाहिए कि भयंकर नजर लगी थी यदि आती है तो आपको फिर इसके आगे दूसरे उपाए भी कर देख करके नजर दोश के दूसरे उपाए भी करेंगे तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा तो मित्रों आशा करता हूँ कि ये शास्त्री जानकारी वैदेक उपाए आपको पसंद आते होंगे आप सभी से आग रहे कि जब भी आप मेरे वीडियो देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेर जरूर किया करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए इसी शुब कामना के साथ कि आपका दिन शुब हो मुझे आग्या दीजे और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैपापन नमस्कार एक जानमाना और विश्वस्तिय नाप आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठे और अंतर राष्ट्रे ख्याती प्राव राज जोतिशी परिवार की आठवी बिड़ी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर्थ या फिर फोन पर अपॉइंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर वीमेल करें sharma.webhub at the rate gbill.com पर